हाय दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं Neeraj rai और आपका स्वागत है Pharmahuts में। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं गैस की टैबलेट के बारे में जो esomeprazole के नाम से आती है। तो हम लोग बात करने वाले हैं esomeprazole 20 mg या 40 mg, ये दोनों के कम्बिनेशन में आती है, तो इसी के बारे में हम लोग देखेंगे। ये एक गैस्ट्रो रेजिस्टेंट टैबलेट होती है। आज के इस वीडियो में हम लोग डिटेल में बात करने वाले हैं ये टैबलेट होती क्या है, इसका यूज़ कहाँ कहाँ पे किया जाता है और कैसे किया जाता है। इसके अलावा इसके कुछ साइड इफेक्ट और कुछ स्पेशल प्रिकॉशंस हम लोग देखेंगे और इसके कुछ ब्रांड भी देखेंगे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, esomeprazole की टैबलेट की बात करूँ तो ये एक प्रकार का प्रोटॉन पंप इनहिबिटर होता है जो कि हमारी बॉडी के अंदर में गैस्ट्रिक एसिड सिक्रीशन को सप्रेस करता है, यानी रोक देता है। ऐसा इसलिए करता है, कई बार आपके बॉडी के अंदर में जब गैस्ट्रिक एसिड ज़्यादा बनता है तो आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम आती है, तो आपको ये टैबलेट दी जाती है। ये हमारे बॉडी के अंदर में जो एसिड का प्रोडक्शन है उसको कम करके हमें एसिड की वजह से होने वाली प्रॉब्लम्स को से ठीक करता है। अब अगर इसके ब्रांड्स के बारे में बात करें तो मार्केट में ये ई एस ओ डी के नाम से आती है, ईसोमैक के नाम से आती है, ईसोटैक के नाम से आती है, इजोल फोर्टी के नाम से भी मार्केट में आती है। इसके अलावा नेक्स्ट प्रो के नाम से मार्केट में आती है। इसके अलावा आप कोई भी ब्रांड ले सकते हैं जो भी आपको आसानी से मिल जाती है और आपको सारी जो medicine है वो सही से काम करेंगी। अगर हम इसके यूजेस के बारे में बात करें तो ये medicine मेनली दी जाती है फॉर द gastro-resistant यानी कि गैस्ट्रोएसोफेगल रिफ्लेक्स डिजीज़ में। गैस्ट्रोएसोफेगल रिफ्लेक्स डिजीज़ एक ऐसी डिजीज़ होती है जिससे आपके आमाशय के अंदर बनने वाला एसिड गलती से या किसी भी तरीके से आपके ओइसोफेगस यानी कि ग्रासनली में आ जाता है, जिसकी वजह से आपको हार्ट बर्न की शिकायत आती है, आपको सीने के पास में जलन का अनुभव होता है। तो ऐसी कंडीशन में हम लोग esomeprazole टैबलेट्स का यूज कर सकते हैं। ये क्या करती है कि एसिड के सिक्रीशन को कम कर देती है। अब एसिड का सिक्रीशन कम हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली जो आपका एसिड आ रहा है आपके ओइसोफेगस में वो नहीं आएगा, तो इस वजह से हम लोग इसका यूज़ करते हैं। इसका यूज़ ओइसोफेगाइटिस में भी किया जाता है, ओइसोफेगाइटिस हीलिंग में किया जाता है। ओइसोफेगाइटिस हीलिंग क्या होती है, तो अगर मान लीजिए कि आपके फैरिंग्स या आपको ओइसोफेगस में कोई घाव है एसिड की वजह से, तो उसको ठीक करने के लिए भी हम लोग esomeprazole का यूज कर सकते हैं। तो ये दो जगह पे हम लोग इसका डायरेक्टली ज़्यादातर यूज करते हैं, यानी कि एसिड को ही कम करने के लिए, न्यूट्रलाइज करने के लिए इसका यूज किया जाता है। अगर बात करें इसके डोज के बारे में तो ये medicine जी आर डी यानी कि गैस्ट्रोइसोफेगल रिफ्लेक्स डिजीज में ट्वेंटी एम जी की medicine दी जाती है, ज़्यादा सीवियरिटी है तो 40 एम जी की medicine दी जाती है और ये दिन में एक बार या दो बार दी जाती है। जैसे सीवियरिटी अगर 20 एम जी हम दे रहे हैं तो दिन में दो बार देंगे, नहीं तो दिन में एक बार देंगे। चार से आठ हफ्ते तक दी जाती है, तब जाके medicine ये सही से काम करती है। एक चीज़ याद रखें कि हर बीमारी में ये medicine अलग-अलग डोज में दी जाती है, मैंने एक आपको कॉमन डोज बताई है।
इसके स्पेशल प्रिकॉशंस की बात करें तो अगर आपको इससे एलर्जी है तो आप ये medicine यूज़ ना करें। इसके अलावा अगर आप बच्चे को ये medicine दे रहे हैं तो कुछ प्रिकॉशंस दें, या किसी ऐसे पेशेंट को medicine दे रहे हैं जिसमें सीवियर इम्पेयरमेंट है लीवर का, तब उसको ये medicine देने से पहले डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें या फिर कुछ स्पेशल प्रिकॉशंस यानी कुछ प्रिकॉशंस ज़रूर रखें। इसके अलावा कभी भी डोज़ को एक्सीड ना करें, ज़्यादा डोज़ में ना लें medicine. कई बार लोग ज़्यादा डोज लेकर के ले लेते हैं कि ज़्यादा फ़ायदा करेगी, बट वो ज़्यादा नुकसान कर देती है। अब हम बात कर लेते हैं लास्ट में साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो इसको ज़्यादा ज़्यादा medicine लेने से आपको स्टमक पेन हो सकता है अगर आप बहुत ज़्यादा medicine लेते हैं। इसके अलावा हेडेक की प्रॉब्लम आती है, माउथ ड्राइनेस हो सकता है, मुख में सूखापन हो सकता है, कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज की प्रॉब्लम आ जाती है और फ्लैटुलेंस हो जाता है, यानी बार बार हवा आ, मतलब आपके पेट में गैस एक्चुअली निकलने लगती है, ठीक है, पेट से गैस, फ्लैटुलेंस की प्रॉब्लम आती है, नोजिया की प्रॉब्लम आती है, यानी कि आपको उकाई या जी मचला सकता है। इसके अलावा आपका बिलीरुबिन बढ़ सकता है और आपके बॉडी में अल्कलाइन फॉस्फेट बढ़ सकते हैं। जब आप लीवर की जांच कराएंगे तो आपको पता चल जाएगा। तो दोस्तों ये थे कुछ medicine के बारे में, मतलब esomeprazole के बारे में। वीडियो आपको कैसा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों के पास भी ज़रूर शेयर करिएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।